Hello students, I am Vishal Sinha and welcome to my channel Vishal Sinha Education. आज काफ़ी दिनों बाद आ, मैं एक चैप्टर स्टार्ट करने वाला हूँ Class-10th का चैप्टर थर्ड Biology का, How do Organism Reproduce यानी Reproduction. अगर बात करें इसके पहले हमने दो चैप्टर पहले ही फिनिश कर लिया है, कौन कौन? Life process and control and coordination. अगर इन दोनों चैप्टर के अंदर देखें तो इन दोनों चैप्टर के अंदर हमने वो सिस्टम, वो फंक्शंस पढ़े जो एक लिविंग ऑर्गेनिज्म के लिए बहुत ही इसेंशियल है, यानी इन फंक्शंस के बगैर कोई लिविंग ऑर्गेनिज्म इस दुनिया में एग्जिस्ट नहीं कर सकता है। लेकिन अगर बात करें Reproduction की, तो क्या Reproduction इतना इसेंशियल है किसी ऑर्गेनिज्म के लिए? अगर बोलूँ तो हाँ भी और नहीं भी। कैसे? बिना Reproduction के एक ऑर्गेनिज्म अपने लाइफ को एग्जिस्ट करा सकता है, जिंदा रह सकता है, अपने लाइफ स्पैन को कंप्लीट कर कर मर सकता है। लेकिन अगर उस ऑर्गेनिज्म को अपनी स्पेसीज को एग्जिस्टेंस में लाना होगा, इस इन्वायरमेंट में रखने के लिए, इस वर्ल्ड में रखने के लिए, तो उसको Reproduction करना होगा, चाहे वो प्लांट हो, एनिमल हो या फिर कोई भी यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म हो। तो आइए स्टार्ट करते हैं Reproduction. Reproduction एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें एक ऑर्गेनिज्म अपने ही जैसे किसी दूसरे ऑर्गेनिज्म को क्या करता है, प्रोड्यूस करता है। दूसरा, अगर Reproduction की बात करें तो मैंने जैसा कि अभी बताया कि Reproduction इंपॉर्टेंट है किस बेसिस पे, अगर किसी स्पेसिस के एग्जिस्टेंस के बारे में बात करें और उसकी कंटिन्यूटी के बारे में बात करें, यानी लगातार एक स्पेसिस को इस दुनिया में अगर अस्तित्व में आना है, एग्जिस्टेंस में आना है, तो वो उसको Reproduction करना होगा। दूसरा, Reproduction involve the creation of DNA copy and additional cellular component by the cell involve process called cell division. Reproduction को और भी ज़्यादा स्पेसिफाई करें तो हम Cell division कह सकते हैं, क्योंकि सेल डिवाइड करता है और Cell division के कारण ही Reproduction हम कह पाते हैं। तो अब सेल जब डिवाइड करता है तो सेल के अंदर क्या होता है, आपको आपने पढ़ा होगा कि सेल के अंदर पहले न्यूक्लियस डिवाइड करता है, उसके बाद उसके सेल ऑर्गेनल्स डिवाइड करते हैं, उसके बाद एक सेल डिवाइड करता है, यानी उसका साइटोप्लाज्म डिवाइड करता है। तो जब हम Cell division की बात करते हैं ना, तो डीएनए कॉपिंग की भी बात करेंगे, डीएनए कॉपिंग। और ये डीएनए कॉपिंग जो होता है, इस डीएनए कॉपिंग के कारण वेरिएशन आता है किसी ऑर्गेनिज्म में, और ये वेरिएशन लगातार एक्युमुलेट होता है जब एक स्पीसीज के अंदर, तो ये एवोल्यूशन कॉज करता है। नेक्स्ट, जब Cell division की बात करें तो Cell division को जनरली दो टाइप में डिवाइड किया गया है, एक है mitosis, एक है Meiosis. Mitosis में हमें क्या क्या जानना है, देखो जो भी डिप्लॉयड हैप्लॉइड सेल्स होते हैं वो सब में mitosis Cell division हो सकता है। डिप्लॉयड हैप्लॉइड शॉर्टकट में बता देता हूँ, डिप्लॉयड मतलब वैसे सेल्स जिनमें क्रोमोसोम का जो सेट हो वो दो हो, और वैसे सेल जिसमें सिर्फ एक set of one set of chromosome हो उनको हैप्लॉइड कहा जाएगा, और दो सेट ऑफ क्रोमोसोम वाले को डिप्लॉयड कहा जाएगा। तो वो mitosis डिवीजन शो करते हैं। इसमें कोई कंडीशन नहीं है कि डिप्लॉयड में नहीं होगा, हैप्लॉइड में नहीं होगा, ऐसा कुछ। In mitosis a single division occurs in mother cell. Mitosis division में क्या होता है, एक मदर सेल है उसके अंदर एक सिंगल डिवीजन होता है। ये सिंगल डिवीजन होने के बाद दो डॉटर सेल्स बन जाते हैं, और ये जो दोनों डॉटर सेल्स होते हैं ये टोटली आइडेंटिकल होते हैं इस मदर सेल के, ये याद रखना है। दूसरा, इसमें जो क्रोमोसोम नंबर होता है आफ्टर द डिवीजन ये कांस्टेंट होता है। अगर मान लो इसमें दस क्रोमोसोम है इस मदर सेल में, तो इन दोनों डॉटर्स में भी दस क्रोमोसोम ही होंगे।
लास्ट पॉइंट है, जनरली कहाँ होता है? सोमैटिक सेल्स। हमारे नॉर्मल बॉडी सेल्स को सोमैटिक सेल्स कहा जाता है। क्यों होगा? उनके अंदर Reproduction करने के लिए, यानी उसको डिवीजन करने के लिए, सेल ग्रोथ यानी हमारे बॉडी में जो ग्रोथ होता है ये mitosis के द्वारा ही होता है, या फिर बॉडी में कभी रिपेयरिंग का काम हो रहा है, कहीं चोट लगी और फिर से सेल्स वहाँ बनने और रिपेयर हुआ, तो ये सब mitosis डिवीज़न के कारण ही हो रहा है। हमारा जो नेक्स्ट डिवीजन है वो है meiosis. Meiosis में देखिए तो meiosis सिर्फ और सिर्फ डिप्लॉयड सेल्स में होता है, यानी दो सेट ऑफ क्रोमोसोम जिस सेल के अंदर हो उसके अंदर meiosis होगा। दूसरा, in meiosis two division occur to produce four daughter cell. अगर mitosis की बात करें वहाँ सिंगल डिवीजन था, सिंगल यानी मदर सेल के अंदर एक सिंगल डिवीजन होता था और दो डॉटर सेल्स बनते थे, और इसके अंदर दो बार डिवीजन होगा और लास्टली फोर डॉटर सेल्स बनेंगे meiosis डिवीजन में। ये डिफर है mitosis से। It leads to variation due to mixing of genetic material. जब meiosis होता है तो इसमें जो जीन है, जो क्रोमोसोम है, उसकी मिक्सिंग होती है और उस मिक्सिंग के कारण जनरली कुछ वेरिएशन आता है। और डिवीज़न के बाद जो क्रोमोसोम नंबर होता है ये हाफ हो जाता है डॉटर सेल्स में। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखना है। अगर कोई सेल है जिसके अंदर 46 क्रोमोसोम है और अगर इसके अंदर meiosis हो गया तो इसके अंदर जो चार सेल्स बनेंगे, इससे इससे जो चार सेल्स बनेंगे उन सब के अंदर कितना क्रोमोसोम होगा? 23 23, यानी चारों सेल्स के अंदर 23 क्रोमोसोम्स ही होंगे। क्रोमोसोम्स क्या होगा? डिवाइड हो जाएगा, हाफ हो जाएगा। अगर इसमें mitosis होता तो क्या होता? अगर mitosis होता तो दो ही सेल प्रोड्यूस होते और उन दोनों सेल के अंदर भी क्रोमोसोम का नंबर 46 46 हो जाता। तो ये डिफर है थोड़ा mitosis से। नेक्स्ट अगर बात करें Reproduction की तो Reproduction दो टाइप का है, एक है Asexual Reproduction, दूसरा है सेक्सुअल Reproduction. अगर Asexual Reproduction की बात की जाए तो वैसा Reproduction जिसमें एक ऑफस्प्रिंग का प्रोडक्शन हो रहा है, एक ऑफस्प्रिंग प्रोड्यूस हो रहा है, लेकिन बिना किसी दो अपोजिट सेक्सेस के, गैमेट के या फिर पेरेंट के इन्वॉल्वमेंट के बगैर। इसलिए लिखा है when an offspring is produce without the involvement of two opposite sex और गैमेट और individual is known as asexual reproduction. दूसरा, हमें Asexual Reproduction में बहुत सारे टाइप्स पढ़ने हैं। इसमें जो पहला टाइप है वो है Binary fission. अगर Binary fission की बात की जाए तो एक, ये एक ऐसा मेथड है जिसमें एक organism, binary fission generally unicellular organism के अंदर होगा, पहला ये याद रखना। जब Binary fission होगा तो एक सेल की बात करेंगे, उस सेल के अंदर क्या होगा? साइटोप्लाज्म होगा और अंदर न्यूक्लियस होगा। सबसे पहले न्यूक्लियस का डिवीजन होता है एक सेल के अंदर। न्यूक्लियस के डिवीजन को कहते हैं कैरियोकाइनेसिस, कैरियोकाइनेसिस। उसके बाद साइटोप्लाज्म डिवाइड करेगा और division of cytoplasm is known as cytokinesis. तो आपको याद रखना है, वही चीज़ें मैंने यहाँ शो किया। In this method an organism divides and form two daughter nuclei, यानी पहले डिवाइड करके दो डॉटर न्यूक्लियाई बना, then the cytoplasm of mother cell divide into two daughter cell, उसके बाद दो डॉटर सेल्स बने साइटोप्लाज्म के डिवीजन के कारण। और इसके कारण क्या होता है, this lead to the formation of two daughter cell each having A nucleus and its own type of cell organelle. इसके कारण हर डिवीजन के बाद जो दो डॉटर सेल्स बने उन दोनों के पास अपना अपना एक न्यूक्लियस होगा। तो ये था हमारा Binary fission. Binary fission का मतलब ये होता है, बाइनरी का मतलब इक्वल और फिजन का मतलब टूटना, यानी जब एक सेल दो इक्वल पार्ट्स में टूट जाए तो उसको क्या कहा जाएगा, Binary fission. हाँ, तो Binary fission के बाद हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है वो है Multiple fission. Multiple fission और Binary fission. बाइनरी का मतलब था इक्वल, यानी जब तब एक सेल, जब एक मदर सेल दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड हो जाए और दो डॉटर सेल्स बनाए, इस दौरान Binary fission कहते हैं। और जब इसके अंदर ये division more than one time हो तो इसको Multiple fission कहते हैं। पहले ये जानना कि ये फिजन होता क्यों है। ये फिजन जनरली अनफेवरेबल कंडीशन में होता है। जब अनफेवरेबल कंडीशन आएगा तो एक सेल है, उस वो सेल क्या होगा, वो सेल के अंदर रिपीटेड न्यूक्लियस डिवीज़न होगा, न्यूक्लियर डिवीज़न होगा, लगातार न्यूक्लियस डिवाइड करते जाएंगे। न्यूक्लियस डिवाइड करने के बाद वो जो न्यूक्लियस हैं, जो बहुत सारे न्यूक्लियस हो गए, उनको न्यूक्लियाई कहा जाएगा। वो क्या होंगे, सराउंड होंगे साइटोप्लाज्म से। और ये जो साइटोप्लाज्म सराउंड है तो उस दौरान एक हार्ड कवरिंग बन जाती है इस सेल के चारों ओर, जिसको कहते हैं सिस्ट। सिस्ट, ये सिस्ट के अंदर ही ये सारी चीज़ें चल रही है। उसके बाद जब फेवरेबल कंडीशन आएगा तो ये वॉल रप्चर हो जाएगा, ये सिस्ट रप्चर हो जाएगा और सारे सेल्स इस रीजन से बाहर रिलीज हो जाएंगे और एक नए ऑर्गेनिज्म में चेंज हो जाएंगे। तो ये था Multiple fission. तो यहाँ हम एक चीज़ और ध्यान दे सकते हैं कि यहाँ सिर्फ और सिर्फ कैरियोकाइनेसिस ही होता है और लास्ट में साइटोकाइनेसिस होता है। उसके बाद रप्चरिंग के बाद सारे सेल्स बाहर रिलीज हो जाते हैं। नेक्स्ट जो है हमारा Fragmentation. यहाँ भी अगर नाम देखो तो आप समझ सकते हो, फ्रैगमेंट्स यानी टुकड़े। जब एक ऑर्गेनिज्म बहुत सारे टुकड़ों में बढ़ जाए तो इस प्रोसेस को, इस Asexual Reproduction के प्रोसेस को क्या कहेंगे, Fragmentation. तो यही मैंने लिखा, here parent body breaks into pieces and each piece develop into a new individual. ये Spirogyra का मैंने डायग्राम बनाया है। ये Spirogyra की जो बॉडी है ये ब्रेक हो गई चार पीसेस में और हर एक पीस एक नया Spirogyra बनाएगा। इसके अंदर दो एग्जांपल, Spirogyra जो एक ग्रीन एल्गी है और राइजोपस फंजाई फैमिली से बिलोंग करता है। नेक्स्ट जो हमारा पार्ट है Asexual Reproduction का वो है Regeneration. वहाँ भी Regeneration यानी फिर से जनरेट होना कोई चीज़। तो यहाँ क्या होता है, एक ऑर्गेनिज्म के पास अगर एबिलिटी है कि अपने किसी पार्ट को ग्रो करा ले या अपने किसी पार्ट से एक नए ऑर्गेनिज्म में चेंज हो जाए तो उस प्रॉपर्टी को Regeneration प्रॉपर्टी कह सकते हैं। अब क्या है, it is ability of organism to develop their lost part, यानी अपने खोए हुए पार्ट को फिर से डेवलप करने के लिए। यानी जो लिजार्ड में हम लोग देखते हैं Regeneration वहाँ भी हो रहा है। दूसरा, it is carried out by some special cells which can be redivide to form a mass of cell to form an organ और ऑर्गेनिज्म। यानी क्या होता है, इसके अंदर कुछ स्पेशल टाइप के सेल्स होते हैं और ये स्पेशल टाइप के सेल्स के पास कैपेसिटी होती है रीजनरेट करने की या रीडिवाइड होने की, फिर से डिवीज़न करने की। और इस डिवीज़न के कारण ही एक ऑर्गेनिज्म या तो ऑर्गन या तो पूरा का पूरा ऑर्गेनिज्म बना लेता है उस पार्ट से। तो एग्जाम्पल Planaria याद रखना, और भी लिख सकते हो, लिजार्ड लिख सकते हो या फिर स्नेल की बात करें, स्नेल का जो आई है अगर उसको भी कट करते तो फिर से आ जाएगा, तो वो सब एग्जाम्पल Regeneration में आ सकते हैं। Planaria के बारे में याद रखना कि Planaria को कहा जाता है Planaria have great power of regeneration, यानी पूरी दुनिया में सबसे अच्छा जो Regeneration की प्रॉपर्टी है, पावर है, वो इस Planaria के पास है। ये Planaria बहुत छोटा सा ऑर्गेनिज्म है, अगर इस ऑर्गेनिज्म को 279 पार्ट्स में हम तोड़ दे तभी भी हर पार्ट एक नया Planaria बन जाएगा। Asexual reproduction का जो नेक्स्ट टॉपिक है वो है Budding. अगर Budding के बारे में बात की जाए तो a small projection arises from parent body which is similar to it and develops into a new individual after separation. अब इस हाइड्रा को देख लेते हैं। ये जो हाइड्रा है आपके लिए क्वेश्चन है। अब ये जो हाइड्रा आपके सामने बनाया गया है, आपको ये बताना है कि ये हाइड्रा प्लांट है या फिर एनिमल है, किससे बिलोंग करता है, कौन से किंगडम से बिलोंग करता है। आपको कमेंट सेक्शन में ये बताना है, देखते हैं कौन राइट आंसर देता है। तो हाइड्रा के अंदर क्या होता है, एक बड अराइज होता है, ये बड ग्रो करेगा और सेम इसकी तरह दिखेगा, एक हाइड्रा पेरेंट बॉडी की तरह ही दिखेगा, और वो बड क्या हो, हो जाएगा, सेपरेट हो जाएगा। तो ये पेरेंट बॉडी और ये हो गया डॉटर बॉडी, तो ये दोनों सेपरेट हो गए और ये जो बड सेपरेट हुआ वो भी एक नए हाइड्रा की तरह बिहेव करेगा आफ्टर ग्रोथ। तो ये था Budding इन हाइड्रा। एक और एग्जांपल देख सकते हो आप, Yeast. Yeast एक फंजाई है जो कि यूनिसेलुलर फंगस इसको कहा जाता है, इसके अंदर भी Budding देखी जाती है। नेक्स्ट है Vegetative Propagation. Vegetative Propagation भी Asexual Reproduction का ही पार्ट है, लेकिन ये प्लांट्स में होता है, ये सिर्फ और सिर्फ प्लांट्स में होगा। तो occurs only in plant. There are many parts in which in which plant part like root, stem and leaves develops into a new individual. यानी प्लांट में फ्लावर को छोड़ के, फ्लावर को छोड़ के और कहीं से भी फ्लावर में सीड प्रोडक्शन होगा, उससे एक नया प्लांट बनेगा, इस चीज़ को छोड़ देते हैं। उसके अलावा प्लांट की बॉडी के कोई भी पार्ट से अगर एक नया प्लांट अराइज हो रहा है ना, तो वो सब Vegetative Propagation में आ जाएगा। एक एग्जांपल लिखा मैंने ब्रायोफाइलम। ब्रायोफाइलम एक ऐसा प्लांट है जिसके लीफ में ही, लीफ में ही बड अराइज हो जाते हैं। बड कहाँ से, यहाँ लिखा मैंने in their leaf bud arises at the vein ending near margin, margin के जस्ट बगल में। कुछ और भी एग्जांपल देख सकते हैं, जैसे पोटैटो है, बनाना है, ऑनियन है, वाटर हाइसिंथ है, और भी बहुत सारे एग्जाम्पल इन सब में Vegetative Propagation हम लोग देख सकते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है artificial method of Vegetative Propagation. ये हमने जो मेथड पढ़ा Vegetative Propagation का, ये नेचुरल था, यानी ये नेचुरली होता है, इसमें ह्यूमन का कोई भी इन्वॉल्वमेंट नहीं होगा। लेकिन अब देखते हैं आर्टिफिशियली, अगर हम चाहते हैं Vegetative Propagation कराना तो कैसे करा सकते हैं। तो इसका तीन पार्ट है। सबसे पहले है Cutting. Cutting क्या है, सिंपल नाम से ही पता चल रहा है। इसमें क्या होगा, किसी प्लांट का आप स्टेम या रूट कट करके लाओ, उसके टिप रीजन पे Auxin नाम का रूट प्रमोटिंग हार्मोन, जो कि रूट के ग्रोथ को प्रमोट करता है, Auxin, इसको लगाना है। Auxin एक फैमिली हार्मोन का, जिसके अंदर भी बहुत सारे हार्मोन आते हैं, जैसे मैंने यहाँ लिखा I B A, indole butyric acid, naphthalene acetic acid, ये सब Auxin ही है। तो इनका यूज़ करके हम एक नए प्लांट को ग्रो करा सकते हैं। एग्जाम्पल आप देख सकते हो, रोज़ है, शुगर केन है, ग्रेप्स है, और भी बहुत सारे प्लांट्स होते हैं इसमें।
Artificial method of vegetative propagation का जो दूसरा पार्ट है Cutting के बाद Layering. देखिए Layering क्या है, सिंपली डायग्राम से आप समझ सकते हो। मान लो एक ट्री है, एक प्लांट है, उस प्लांट को हमने ऐसे बेंड किया और बेंड करके उस एक पार्ट को क्या किया, सॉइल से टच करा दिया। सॉइल से टच करने के बाद कुछ टाइम के बाद अगर कुछ दिनों तक छोड़ दिया जाए तो उसके, उसमें से रूट अराइज होंगे, जिसको एडवेंटिशियस रूट कह सकते हैं। और ये रूट अराइज हो गए तब क्या किया जाएगा, इस प्लांट को यहाँ से कट कर दिया जाएगा, काट दिया जाएगा और ये दो नए प्लांट्स हो गए, यानी एक प्लांट से हमने दो प्लांट बनाए। एक चीज़ ध्यान देना आप लोग, रूट और एडवेंटिशियस रूट में क्या फ़र्क है। जब किसी प्लांट के बेस से रूट अराइज हो वो हो गया ट्रू रूट, वो सचमुच का एक रूट है। अगर उसके जगह उसके बगैर किसी दूसरे पार्ट से अराइज हो कोई भी रूट तो उसको एडवेंटिशियस रूट कहेंगे, याद रखना आपको। जो तीसरा प्रोसेस है artificial method of vegetative propagation का, तीसरा है Grafting. Grafting generally dicot plants में कर सकते हैं, क्यों? क्योंकि डाइकॉट प्लांट में Layering पॉसिबल नहीं है। सोचो इस तरीके से बेंड करना इतना आसान नहीं है भाई डाइकॉट प्लांट्स को। तो डाइकॉट प्लांट में कैम्बियम प्रेजेंट होता है, जिसके कारण दो डाइकॉट प्लांट, देखो ये दो डाइकॉट प्लांट है, एक प्लांट एक पार्ट जो ऊपर लिया उसको सायोन कहा गया और जिस पार्ट को रूट वाला पार्ट लिया उसको स्टॉक कहा गया। इस सायोन में हम जनरली डिजायरेबल ट्रेट वाले पार्ट को लेते हैं, यानी जिस फ्रूट या जिस प्लांट के प्रोडक्ट में हम कुछ चेंज चाहते हैं, कुछ बदलाव चाहते हैं, वो उस पार्ट को लेते हैं और स्टॉक रूट की तरह काम करेगा और जो यहाँ प्रोडक्ट फॉर्मेशन होगा वो मिक्स्ड होगा, यानी उसके अंदर कुछ चीज़ें इस स्टॉक वाली भी होगी, जिससे हम एक नई वेराइटी पाते हैं किसी भी फ्रूट या किसी भी वेजिटेबल्स का। नोट में मैंने लिखा है grafting is performed in dicot plant due to presence of cambium. Cambium आपने Class-10th में पढ़ा था। कैम्बियम एक टिश्यू है जो कि डिवाइड करता है प्लांट में और उसके गर्थ को इंक्रीज कराता है। तो कैम्बियम प्रेजेंट होने के कारण डाइकॉट प्लांट में Grafting पॉसिबल है और जो प्रोडक्ट ऑब्टेन करते हैं वो कहाँ से करेंगे, सायोन से करेंगे। तो ये चीज़ें आपको याद रखनी है। हमारा नाइन्थ टॉपिक Asexual Reproduction का क्या है, Spore formation. जैसा कि नाम यानी इसमें स्पोर्स बनते हैं। स्पोर्स क्या है, स्पोर्स बहुत छोटे छोटे स्ट्रक्चर है जिनको रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर्स भी कहा जा सकता है। अब देखो इस राइजोपस का एक डायग्राम मैंने बनाया। इस राइजोपस में ये जो स्ट्रक्चर्स हैं इसको स्पोरेंजियम कहा जाता है। एक सिंगुलर को स्पोरेंजियम और पूरे को एक साथ स्पोरेंजिया। इस स्पोरेंजियम के अंदर ये जो स्पोर होते हैं वो मैच्योर होते हैं। आफ्टर मैच्योरेशन ये स्पोर बर्स्ट होते हैं, ये स्पोरेंजियम बर्स्ट होते हैं और सारे स्पोर्स रिलीज हो जाते हैं। आफ्टर रिलीज सारे स्पोर्स एक नए इंडिविजुअल में चेंज हो जाएंगे। इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल यही है राइजोपस। आपने राइजोपस के बारे में पढ़ा था कि ये Fragmentation भी करता है, यानी फ्रैगमेंट से टूट कर भी अपने आप को चेंज कर लेता है बहुत सारे इंडिविजुअल्स में। तो ये दो तरीके से Asexual Reproduction करता है। जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है वो है सबसे इंपॉर्टेंट Tissue culture, या इसी को Micropropagation भी कहा जाता है। ये एक टेक्निक है जिसमें एक नया प्लांट को बनाया जाता है। कैसे? किसी दूसरे प्लांट से, यानी किसी दूसरे प्लांट से कुछ टिश्यूज़ को, कुछ सेल्स को लिया गया और उसको एक लेबोरेटरी के अंदर उसको प्रिपेयर करके एक प्लांटलेट बनाया जाता है। पहले क्या किया जाएगा, जहाँ से अगर एक प्लांट है वहाँ से मैंने अगर टिश्यू लिया और उस टिश्यू को एक न्यूट्रिएंट मीडियम में डाला तो वो क्या करेगा, डिवाइड करेगा। डिवाइड करने के बाद वो ग्रुप ऑफ और मास बन जाएगा, एक बहुत बड़ा मास बन जाएगा, उसको Callus कहा जाएगा। इसलिए मैंने लिखा है द सेल और tissue is placed in a nutrient medium where it forms a mass of cell called callus. यानी न्यूट्रिएंट मीडियम में डालने के बाद जो मास ऑफ सेल बनाया उसको Callus कहेंगे। और ये Callus को फिर से ट्रांसफ़र किया जाता है दूसरे न्यूट्रिएंट मीडियम में और ये फिर से डिफ्रेंशिएट करता है और डिवाइड करता है और एक नया प्लांटलेट बना देता है, यानी बेबी प्लांट बना देता है। ये प्रोसेस ज़्यादातर ऑर्नामेंटल प्लांट्स में होते हैं। इसमें बहुत सारी चीज़ें आप और भी जानिए। डायरेक्ट एग्जामिनेशन में शॉर्ट क्वेश्चंस आते हैं कि Callus, व्हाट इज Callus? तो small group of undifferentiated tissue और group of cells which differentiate to form a new plantlet. Simply समझना है, अगर किसी ग्रुप ऑफ सेल्स को आप देखकर बता नहीं सकते हो कि ये सेल्स क्या बनाएंगे, प्लांट के कौन से पार्ट बनाएंगे, रूट बनाएंगे, शूट बनाएंगे, तो उन टिश्यूज़ को, उन ग्रुप ऑफ सेल्स को अनडिफ्रेंशिएटेड कहा जाएगा, यानी वो डिफ्रेंशिएट नहीं है। लेकिन डिवाइड होने के बाद वो पर्टिकुलर स्ट्रक्चर बना लेंगे तो उसको कहा जाएगा डिफ्रेंशिएटेड। तो हमने जो सेल लिया था वो अनडिफ्रेंशिएटेड था, Callus क्या है, अनडिफ्रेंशिएटेड है। Callus डिवाइड और डिफ्रेंशिएट किया तब जाकर एक प्लांटलेट बनाया, ये फर्क है। दूसरा, अगर बात करें Tissue culture में, तो Tissue culture में अगर मान लो कोई ऐसा प्लांट हम इमेजिन करते हैं जिसमें पूरी तरीके से इन्फेक्शन हो, इस प्लांट में मान लो एक फंगल इन्फेक्शन भी है, बैक्टीरियल इन्फेक्शन भी है, दुनिया के सारे इन्फेक्शन इसी प्लांट को हो गई। अगर हम सोचें कि अगर ये दुनिया का आखिरी प्लांट हो, यानी इसका कोई सीड नहीं हो, तो क्या करना चाहिए? यहाँ एक तरीका है, हमने Class-10th में apical meristem, root apical and shoot apical meristem पढ़ा था, यानी किसी प्लांट के टिप पे शूट एपिकल मेरिस्टेम होता है और, अ, रूट के टिप पे रूट एपिकल मेरिस्टेम होता है। तो ये जो टिप होता है ये इन्फेक्टेड नहीं होता, क्योंकि यहाँ सेल्स लगातार क्या हो रहे हैं, डिवाइड करके बनते जा रहे हैं, तो यहाँ सेल फ्रेश होंगे, इनमें इन्फेक्शन नहीं होगा। तो हमेशा Tissue culture के लिए सबसे अच्छा कहाँ है, यहीं से सेल लेना चाहिए, किसी एपिकल रीजन से ही। अगर वो सेल लेंगे तो वो, अ, कोई भी इन्फेक्शन उसमें नहीं होगा, आसानी से इस प्रोसेस को हम कर सकते हैं। तो आज बहुत सारे प्लांट्स को Tissue culture की मदद से बनाया जा रहा है और बहुत कम टाइम में हम बहुत ज़्यादा प्लांट्स को क्या कर सकते हैं, बना सकते हैं।